हेलो बच्चों, मैं अभिषेक। अगर तुम लोग भी 2025 और 26 में NEET का एग्जाम देने वाले हो तो ये वीडियो तुम्हारे लिए। इस वीडियो में ग्रेविटेशन चैप्टर से जितने भी फॉर्मूलाज बन सकते हैं और उसके ऊपर जितने भी वैरायटी के क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे कवर किए गए। चाहे वो स्पेस में दो एस्ट्रोनॉट खो जाएं तो क्या होता है, या फिर अगर तुमने अम्यूजमेंट पार्क में राइड्स ली होंगी तो तब तुमने जो वेटलेसनेस फील किया होगा वो भी यहाँ पे कवर है। इस वीडियो में हम लोग 1980 से लेके 2024 के क्वेश्चन भी हमने कवर किए। तो चलो शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले है केपलर्स लॉ। केपलर ने तीन लॉ दिए थे, सब जान रहे हो। तो पहला लॉ क्या है? लॉ ऑफ ऑर्बिट, जिसमें क्या बता रहा है कि सारे प्लैनेट जो हैं वो क्या कर रहे हैं, इलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, और सन किसी एक फोकस पे है, ठीक है। अब दूसरा लॉ क्या है? Law of areas. Law of area में क्या बोल रहा है कि हर एक प्लैनेट जो है सेम टाइम इंटरवल में सेम एरिया स्वीप आउट कर रहा है। देखो, a line joining planet and the sun sweep out equal, equal areas in equal time interval. तो इसका मतलब क्या है? तो ये देखो, ये लाइन ज्वाइनिंग, इधर पे कोई प्लैनेट है, ठीक है, और ये सन है, ठीक है, सन से और ये प्लैनेट के बीच जो लाइन ज्वाइनिंग है, अब ये क्या कर रहा है, ये line joining same time interval में सेम एरिया स्वीप आउट कर रहा है, ठीक है। अब देखो, ये जो सन से सबसे नजदीक का पॉइंट होता है इसे हम क्या बोलते हैं? पेरीहीलियन। और जो सबसे दूर का पॉइंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं? एपीहीलियन, ठीक है। तो अब देखो, यहां पे अगर मैं देखूं ये कोई फोकस है तो इसका लेंथ क्या होता है, फोकस का इस सेंटर से, हाँ सेंटर से क्या डिस्टेंस रहने वाला, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ए ई। जहां पे ए क्या है, major axis, semi major axis, ठीक है, याद रखोगे ए क्या है, सेमी मेजर एक्सिस, और ई क्या है, ई है एक्सेंट्रिसिटी, ठीक है, जिसका फॉर्मूला होता है under root one minus B square upon A square, ठीक है। मैथ्स वाले ये पढ़ते हैं, पर हमें इतना ज्यादा कुछ याद रखने की जरूरत नहीं, रट्टा नहीं मारना, बस थोड़ा सा काम है, याद रख लोगे इसको फटाक से हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो, ये मैंने क्यों यहाँ पे बॉक्स खाली रखे, ताकि मैं यहाँ पे बता सकूं कि देखो पेरीहीलियन पे स्पीड क्या होती है, मैक्सिमम। पेरीहीलियन पे स्पीड क्या होती है, मैक्सिमम, और एपीहीलियन पे स्पीड क्या होती है, मिनिमम। और देखोगे इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है आपके PYQ में NEET के, तो वो भी मैं आपको करवाऊंगा। सब लाइन से कम से कम 30 से 40 क्वेश्चन करने वाला है यहाँ पे हम लोग, कुछ भी बाकी नहीं रहेगा, सारी चीजें यहाँ कवर हो जाएंगी। तुम बस ये वीडियो देखते जाओ, इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा, सारी चीजें मैं यहाँ पे कवर करके देने वाला। बस शुरू से एंड तक बने रहो और मेरे साथ साथ ना, जैसे कोई कॉन्सेप्ट चालू करना तुमको आ रहा है तो उसके फॉर्मूलाज कमेंट करो, ठीक है, जो क्वेश्चंस हैं उसमें आंसर कमेंट करो, फटाफट मेरे साथ चलते रहो, फिर देखो तुमको कितना मजा आएगा। ऐसे चुपचाप ऐसे बैठे रहोगे, बोर मारोगे तो नहीं, तब तो समझ में नहीं आने वाला। और ये कोई ऐसी वीडियो नहीं है कि वो तीस मिनट में खत्म कर दे रहा हूँ, पचास मिनट में खत्म कर दे, नहीं, पचास मिनट में अगर खत्म करने से तुम्हारा NEET क्रैक हो जाता तो हर कोई कर लेता। खाली पचास पचास मिनट की ही वीडियो तो देखनी है, सात आठ वीडियो देख लो, सात आठ चैप्टर खत्म, आराम से पास हो जाते। पर इतना आसान होता है क्या? नहीं, मेहनत लगेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, और वही यहाँ पे होने वाला है। बने रहो शुरू से एंड तक। हाँ जाओ, एनसीईआरटी मैंने पूरी सॉल्व कर रखी है, एनसीईआरटी का फिर कॉन्सेप्ट का वहां पे भी है, वहां पे सारे टॉपिक लॉन्ग में मैंने सब कुछ कवर किया है, वो भी जाके देखो। हाँ कोई ऐसा टॉपिक है जो तुमको स्पेसिफिक इसमें से ना समझ में आए तो बताओ, तो उसके लिए भी मैं स्पेशल लॉन्ग वीडियो बना सकता हूँ ना। बस देखते रहो, बने रहो, कुछ भी बाकी नहीं रहेगी, सारी चीजें यहाँ इस सिंगल वीडियो में कवर हो जाएगी। हाँ पर गारंटी यही है कि तुमको देखना है, हाँ समझना है, कुछ ना समझ में आए तो कमेंट करना है, ठीक है। तो अब देखो एपीहेलियन, एपीहेलियन पे स्पीड क्या होती है? मिनिमम होती है। तो ये मिनिमम स्पीड है कितनी? हाँ तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है? Under root G M upon A, जहां पे जी क्या है? Universal gravitational constant, mass, mass of the planet, A semi major axis, one minus E upon one plus E, ठीक है। ये है आपका वी मिनिमम, मतलब एपीहेलियन पे जो मिनिमम स्पीड है उसकी वैल्यू, ठीक है। याद रखना, आज तक इसके ऊपर पूछा गया क्वेश्चन नहीं है, पर चांस है कि आ जाए, ठीक है। दे देगा एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू तो आप खोजते बैठोगे इसके लिए। अब वी मैक्स क्या होना है? पेरीहेलियन पे स्पीड क्या होती है? मैक्सिमम होती है, सब सन के सबसे नजदीक का पॉइंट है। तो देखो यहाँ पे क्या रहना है, सेम फॉर्मूला, कुछ चेंज नहीं, बस एक साइन का फेरफार है। हाँ G M upon A one plus E upon one minus, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लो। मूव करते हैं केपलर थर्ड लॉ। तो केपलर थर्ड लॉ क्या बोलता है? तो जानते हो जैसे केपलर थर्ड लॉ क्या बोलता है कि टाइम पीरियड का square is directly proportional to the cube of semi major axis. दिख रहा है, टाइम पीरियड का square is directly proportional to the cube of semi major axis. जहां पे प्रोपोर्शनैलिटी हटाते हैं हम लोग तो क्या आता है? कोई कांस्टेंट आता है, ठीक है। इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन है, इसका लॉन्ग डेरिवेशन भी है, हाँ, पर उसकी हमें ज्यादा जरूरत नहीं है। आगे ये फॉर्मूला वापस से लिखा हुआ है, इसी के लिए अभी मैं के की वैल्यू बता नहीं रहा हूँ। बाकी फोर पाई करके आप four pi square under root G M है, ठीक है। तो हाँ चल लिख ही देता हूँ, four pi square upon G M A cube, ठीक है, याद रखोगे ये भी, ठीक है। अभी देखोगे इसके ऊपर भी पूछा गया क्वेश्चन है, है बहुत सारे क्वेश्चन है, सारी चीजें हैं यहाँ पे। नेक्स्ट मूव करते हैं, हाँ नेक्स्ट क्या है, न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation. देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation पता ही है, हाँ इससे रिलेटेड क्वेश्चन सिर्फ इस चैप्टर के लिए ही नहीं है, हाँ ट्वेल्थ में भी तुम्हारा एक चैप्टर है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ठीक है, जिसके दो पार्ट है एनसीईआरटी में, उसमें भी यहीं के कॉन्सेप्ट आते हैं, ठीक है, तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये क्या बोल रहे हैं, हाँ, कि न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation की force is directly proportional to the product of masses and inversely proportional to the square of the distance between them, ठीक है। तो अब देखो ये रहा फॉर्मूला है G M one M two upon R square. Next vector form क्या होता है, तो वेक्टर फॉर्म कैसा है आपका, minus G M one M two upon force on one due to two लिखते हैं, तो ये क्या होगा, R one two square R one two cap, ठीक है, याद रहेगा। मूव करते हैं नेक्स्ट के ऊपर, तो नेक्स्ट क्या है, ओके, तो नेक्स्ट है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Gravitation फोर्स। तो देखो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Gravitation फोर्स क्या होता है, it is always attractive. Gravitational force क्या हमेशा अट्रैक्टिव इन नेचर है, ठीक है। It is independent of the medium. इसका मतलब क्या है, इसको मीडियम से फर्क नहीं पड़ता, तुम एयर में हो, वाटर में हो, किसी भी मीडियम में हो, वो उसको फर्क पड़ेगा नहीं। It is conservative and central force. Conservative है मतलब पाथ इंडिपेंडेंट है। अब जैसे ये है, इसको मैं यहाँ पे रख रहा हूं और यहाँ पे लेके जाऊं तो क्या होगा, ले जाने में वर्क क्या करना पड़ा, चाहे मैं ऐसे लेके जाऊं या ऐसे लेके जाऊं या ऐसे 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 करके लेके जाऊं, वर्क तो सेम ही करना पड़ेगा, ठीक है। पाथ इंडिपेंडेंट है, सेंट्रल फोर्स है मतलब सेंटर पे डिपेंड करता है, वो भी चीजें हम देखेंगे। सेंट्रल फोर्स भी क्या होता है, इट हैज इनफाइनाइट रेंज, मतलब दो मास ऑब्जेक्ट के बीच का अगर डिस्टेंस इनफाइनाइट है तो भी क्या होगा, ये एक दूसरे ऊपर फोर्स लगाएंगे। नेक्स्ट, मतलब ऐसा कहूं कि मैं ग्रेविटेशनल फील्ड जो है किसी मास ऑब्जेक्ट से शुरू होके इंफिनिटी तक जाती है, इसी के लिए रेंज क्या है, इनफाइनाइट है। नेक्स्ट, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से, पर इतना ज्यादा नहीं, तो चांस बहुत हाई है कि किसी एग्जाम में पूछ ले। तो सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या बोलता है, तो किसी एक ऑब्जेक्ट पे लगने वाला फोर्स जो है, अब जैसे यहाँ पे क्या किया जाए, यहाँ पे मैं कहूँ कि number of particles, number of particles है, ये एम वन है, यहां कहीं m2 है, इधर कहीं m3 है। अब ये दोनों मिलके क्या कर रहे हैं, वन के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं, लगा रहे हैं वन के ऊपर फोर्स। तो इसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स क्या होगा, तो नेट फोर्स होगा vector sum of force on one due to two plus force on one due to three. Clear है? तो अब हाँ वही है, यहाँ पे वेक्टर साइन है, ठीक है। तो अब मूव करते हैं। तो अब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में क्या है, आप तो देखो कोई भी अगर बॉडी जो है फॉल कर रहा है तो उसके ऊपर क्या हो रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो क्या हो रहा है, कोई फोर्स है तो क्या होगा, वहां पे कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो देखो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है, G G M by R square, जहां पे एम क्या है, मास ऑफ अर्थ, आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है, याद रखो ये मास क्या है, मास ऑफ अर्थ है और ये रेडियस ऑफ अर्थ है। अगर किसी दूसरे प्लेनेट पे जाओगे तो एम क्या हो जाएगा, mass of that planet and radius of that planet. तो अब देखो relation between G and density, इस चीज के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, पर ये कहीं पे एनसीईआरटी में मिलेगा नहीं। तो अब क्या है relation between G and density, तो देखो जी क्या है, जी मास क्या होता है, density into volume, density into volume upon radius का स्क्वायर। वॉल्यूम क्या है, अगर मैं अर्थ को स्फीयर मान रहा हूं, यूनिफॉर्म स्फीयर मान रहा हूं, यूनिफॉर्म मास वाला स्फीयर मान रहा हूं ऐसा, तो four by three pi R cube upon R square, cancel. तो आया क्या, four by three pi G rho, ठीक है, ये है आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो देखो ये जो है आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है और यहाँ पे रिलेशन है जी और डेंसिटी के बीच में, देख रहे हो four by three constant, pi constant, universal gravitational constant constant, और हाँ एक रेडियस बचा हुआ है आर, ठीक है, रेडियस ऑफ अर्थ भी क्या है, कांस्टेंट, ठीक है। तो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, डेंसिटी के ऊपर। इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, इसके लिए करना जरूरी है, स्क्रीनशॉट ले लो, रेडी रहो, ठीक है, या फिर लिखते जाओ साथ साथ। और अगर तुमको ये फॉर्मूले आ रहे हैं तो कमेंट करो ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे ऑडियंस को कितना आंसर आ रहा है फटाफट, तो उस स्पीड में उस पेस पे मैं वीडियो बना सकूं और उस लेवल की वीडियो बना सकूं, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड किसके ऊपर है? नेक्स्ट है, हाँ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, बट अब क्या है, स्फेरिकल सेल। हाँ, स्फेरिकल सेल के लिए, तो स्फेरिकल सेल में क्या बोल रहा है, तो देखो यहाँ पे स्फेरिकल सेल में क्या हो रहा है कि एकदम सिंपल है। हाँ, एक कलर चेंज कर लेते हैं, थोड़ा सा ब्लैक या फिर रेड कर लेते हैं, ठीक है। हाँ, तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है स्फेरिकल सेल के लिए, तो जब कोई स्फेरिकल सेल है तो अगर तुम उसके बाहर हो, स्फेरिकल सेल है ये, अब इसके बाहर कोई मास एम है, इसके ऊपर इसको फोर्स लगाना है, हाँ ग्रेविटेशनल फोर्स लगाना है, तो क्या होगा, ये स्फेरिकल सेल के सारे मास पार्टिकल मिलके क्या करेंगे भाई, कंसंट्रेट हो जाएँगे कहाँ पे, सेंटर ऑफ मास के ऊपर, ठीक है, और यहाँ से फोर्स लगाएँगे, यहाँ से फोर्स लगाएँगे आर डिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। तो ऐसा लगेगा कि सारा फोर्स क्या है, सेंटर से लग रहा है, G M M upon R square, जहाँ एम क्या है, mass of cell, small M जो भी पॉइंट ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, ठीक है, और आर क्या है, डिस्टेंस है सेंटर से उस पॉइंट तक का। दूसरा, अगर इनसाइड आप फोर्स खोजोगे कि यही कोई मास क्या है, मास एम इनसाइड है, तो उसके ऊपर लगने वाला फोर्स बताओ, तो उसके ऊपर लगने वाला फोर्स क्या है, जीरो। उसके ऊपर लगने वाला फोर्स क्या है, जीरो। वही चीज यहाँ पे हो रही है। देखो यहाँ पे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और डिस्टेंस के बीच का ग्राफ है, तो क्या हो रहा है, जब वो जीरो से, जीरो से क्या हो रहा है, रेडियस तक नहीं पहुँच रहा, रेडियस तक नहीं पहुँच रहा, तब तक ग्रेविटेशनल फोर्स एक्सेलरेशन क्या है, जीरो। एक बार जब रेडियस पे पहुँच गया, रेडियस पे पहुँच गया तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है, मैक्सिमा। क्या है भाई, मैक्सिमा है। और फिर उसके बाद क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। कैसे, हाँ, इनवर्स स्क्वायर लॉ का फॉलो करके, ठीक है। देख रहे हो रैपिडली डिक्रीज हो रहा है और ये इंफिनिटी तक जाता रहेगा, कभी भी एक्स एक्सिस से मिलना नहीं है, ठीक है। वही सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है, outside the cell at a distance R from R, ठीक है। ये सारी चीजें आप जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। कुछ ना समझ में आए तो पूछ सकते हो। तो अब देखो, हाँ, इनसाइड द सेल के लिए है, ठीक है। अब factors affecting value of G, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिख रहे हैं स्लाइड पे, हाँ याद रखना, ये एकदम बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है, तभी यहाँ पे है, वरना नहीं होते, ठीक है। वरना मैं इनको रखता ही नहीं यहाँ पे, जिनके ऊपर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वही चीजें हैं यहाँ पे। तो देखो अब हाँ, तो यहाँ पे क्या है, factors affecting value of G. तो देखो shape of earth, shape of earth matter करता है, ठीक है, कि भाई शेप क्या है, या फिर ऐसा कहूँ कि अगर जो अर्थ है आपका वो कोई फ्लैट नहीं है, ऐसा नहीं एकदम फ्लैट है, मतलब पूरा स्फीयर है। हाँ, यहाँ पे देखो पोल क्या है, थोड़ा ज्यादा दूर है। हाँ, आर ई क्या होता है आपका, छोटा होता है आरपी के कंपैरिजन में, ठीक है। इसी के लिए क्या है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है वो आपका इक्वेटर पे कम है और पोल पे ज्यादा है, ठीक है, याद रखोगे। अब इफेक्ट ऑफ हाइट, तो हाइट की वजह से क्या हो रहा है, तो देखो इफेक्ट ऑफ हाइट क्या है, G dash G one minus two H upon R E, सबने पढ़ा होगा, और तुम देखोगे इसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन लगा रखे हैं। अब हाँ, अब क्या effect of depth, effect of depth का फॉर्मूला क्या है, G dash is equal to G one minus D upon R E, ठीक है। चलो अब मूव करते हैं नेक्स्ट के ऊपर। तो देखो नेक्स्ट क्या है, फैक्टर्स, वापस से भाई, हाँ यही चल रहा है। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, the value of acceleration due to gravity at an angle of latitude lambda. तो अब क्या है, ये अर्थ है, हाँ ये अर्थ है, तो क्या हो रहा है, अब ये इक्वेटर है, तो अब क्या होगा, कोई लैटिट्यूड पे जो कोई एंगल बन रहा है लैम्बडा, हाँ, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे एंगल क्या बन रहा है, लैम्बडा है, ठीक है। अब ये लैम्बडा की वजह से भी क्या होगा, आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन चेंज होगा हर एक एंगल के लिए भी। तो क्या है आपका जी डैश क्या है, G minus omega square R cos square lambda, omega क्या है, रोटेशनल स्पीड है, ठीक है। अब फोर एंगल 90, जब क्या है पोल पे है एकदम, यहाँ पोल पे तो एंगल क्या बनना है, 90 बनना है, तो देखो वहां पे जी डैश पोल क्या रहने वाला है, जी रहेगा। अब four, four lambda equal to zero, जब इक्वेटर पे है, इक्वेटर पे है तो क्या होगा, जी क्या होने वाला है, G minus omega square R. तो इक्वेटर पे क्या है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बहुत कम होती है। इसका यूज किसके लिए किया जाता है, तो इसका यूज इसलिए किया जाता है जब कोई प्लेनेट, सॉरी, जब कोई सैटेलाइट को आपको लॉन्च करना होता है तो क्या किया जाता है, अगर आप उसे इक्वेटर से लॉन्च करोगे तो कम फ्यूल या कम एनर्जी में वो काम करेगा जो पोल से होने वाला है। इसी के लिए आप देखोगे कि अर्थ, मतलब इंडिया में भी जो हम सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए कहाँ से लॉन्च करते हैं, तो आप देखोगे जो इक्वेटर के सबसे नजदीक का पॉइंट है अर्थ इंडिया के लिए, हाँ सतीश धवन वाला, तो वहां पे हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो ऐसा फिर मूव करते हैं नेक्स्ट के ऊपर। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है, तो देखो अब कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, अगर आप इसे इंफिनिटी से अर्थ के सरफेस पे लेके आ रहे हो तो क्या होगा, कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा, और जो वर्क करना पड़ेगा उस वर्क को ही हम क्या कहते हैं, वो वर्क ही क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी की तरह स्टोर हो जाता है। तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है, G M M upon R, ठीक है, और नेगेटिव साइन है जो क्या बता रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स लगने वाला है। एम क्या है, मास ऑफ अर्थ, लिखा हुआ है यहाँ पे सब कुछ, mass of earth, mass of the object, ठीक है, स्मॉल एम। आर क्या है, R is the distance from the centre to the object, ठीक है। अब, अब मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट के ऊपर, और ये जो है पोटेंशियल, इससे तो भर के क्वेश्चन, हाँ रेडी रहो, कुछ भी मिस मत करना, जो ना समझ में आए तुरंत कमेंट करो और पूछो। अब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हाँ क्या होता है, मास, हाँ gravitational potential energy per unit mass is known as gravitational potential, ठीक है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है, potential energy per unit mass. देखो is defined as the work done required per unit mass. अब चाहे तुम पोटेंशियल एनर्जी बोलो या फिर वर्क डन बोलो, क्यों, जो वर्क डन होता है वही क्या होता है भाई, पोटेंशियल एनर्जी की तरह स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब वी क्या है, gravitational potential due to gravity. M क्या है, मास ऑफ द सोर्स, हाँ जिसके पास आप लेके आ रहे हो, हर बार जरूरी नहीं अर्थ ही हो, ठीक है। और आर क्या है, distance between the source and unit mass, जिस यूनिट मास को आप लेके आ रहे हो, ठीक है। जो चीजें आपको लगे स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। नेक्स्ट, तो अब नेक्स्ट क्या है, तो देखो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल वापस से, पर ये इस बार क्या है, इस बार है आपका स्फेरिकल सेल के लिए, स्फेरिकल सेल के लिए, हाँ जैसा अभी हमने ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन देखा था सेल के लिए, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हाँ outside the cell, outside the cell क्या होना, तो आउटसाइड द सेल के लिए वापस से वही होगा कि ये अगर कोई मास ऑब्जेक्ट है, मास ऑब्जेक्ट है और ये इसका सेंटर है, और यहाँ पे कोई दूसरा मास एम है, यहाँ पे कोई दूसरा मास एम है, और इसका मास क्या है, कैपिटल एम है। तो क्या होने वाला है, सिंपल है एकदम। ये क्या करेगा, सारे जो मासेस हैं ये क्या हो जाएंगे भाई, सेंटर ऑफ मास पे इकट्ठा हो जाएंगे, कंसंट्रेट हो जाएंगे। याद रखना, हाँ एकदम वैसा ही फीलिंग है कि घर में चार भाई है, चारों आपस में बहुत लड़ रहे हैं, पर कोई बाहर वाला आएगा तो क्या होगा, चारों एक साथ होके पांचवें से लड़ेंगे। वही चीज हो रहा है, आपस में ये लोग कितना भी लड़े, ठीक है, पर बाहर वाला जब कोई आएगा तो सारे क्या हो जाएंगे, सेंटर पे कंसंट्रेट हो जाएंगे और फोर्स लाएंगे, पोटेंशियल लाएंगे, वो सारी चीजें होते रहनी। तो देखो वी आर क्या रहने वाला है, minus G M upon R, ठीक है, जहां पे M mass of the source है, ठीक है। हर बार जरूरी नहीं अर्थ बोल दूं, क्योंकि अर्थ अगर मैं बार बार बोलूं तुम रट लिए अर्थ, हाँ दिमाग में बैठ गया, तो दूसरे प्लेनेट के लिए दूसरी चीजों के लिए सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब ये स्फेरिकल सेल होने, सेल मतलब समझ रहे हैं ना, सेल क्या है, हॉलो होता है। हाँ सेल क्या होता है, एकदम हॉलो होता है, अंदर से खाली होता है, ठीक है। अब अब मूव करते हैं हम लोग किसके ऊपर, नेक्स्ट वाले के ऊपर कि इनसाइड द सेल क्या होना है। हाँ तो चीजें याद रखो, आर क्या है, डिस्टेंस है, जी तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। तो इनसाइड द सेल क्या होगा, हाँ जब इनसाइड द सेल है तो यहां पे बात होगी इक्विपोटेंशियल की। किसकी बात होगी, इक्विपोटेंशियल की। तो देखो ये जो आपका कोई सोर्स है, हाँ तो जब यहां तक लेके आ रहे हो, सरफेस तक लेके आना चाह रहे हो, तो वर्क करना पड़ रहा है। पर अगर सरफेस के अंदर गए तुम तो क्या होगा, यहां पे पोटेंशियल इक्वल रहने वाला है। सरफेस पे पोटेंशियल क्या रहने वाला है, इक्वल रहने वाला है। स्फेरिकल सेल की बात चल रही है, हाँ सरफेस पे पोटेंशियल क्या रहेगा भाई, इक्वल रहेगा। इक्वल रहेगा तो क्या होना है, अब या इस सरफेस को मैं क्या कहूंगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस। और सरफेस पे पोटेंशियल क्या है, minus G M upon R, where R is the radius of the source mass, ठीक है, यहां तक बस क्लियर है। अब देखो, अब इसके अंदर अगर कोई मास ऑब्जेक्ट है, हाँ तो उसके ऊपर कोई वर्क नहीं करना पड़ेगा अंदर लेके आने, या फिर ये अंदर से बाहर जा रहा है तो, ठीक है। तो इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस है, ठीक है, ये पूरा सरफेस और अंदर भी, ठीक है। ये सेम चीज अगले साल ट्वेल्थ में भी रिपीट होती है। अगर तुमने ट्वेल्थ पढ़ लिया है तो कनेक्ट करो उनको, हाँ equipotential surface second chapter class twelfth, ठीक है, और यहां से तो क्या होगा, चीजें कनेक्ट करके कंपेयर करके पढ़ोगे तो एक साथ दो चीजें याद रहेंगी और डबल बेनिफिट होगा। जब इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, हाँ उस उस चैप्टर से, तो भी क्या कर लोगे आप, सॉल्व कर पाओगे। या फिर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है तो यहाँ के फॉर्मूले आपको मदद कर जाएंगे, फिर या फिर वहां के फॉर्मूले इन क्वेश्चंस में आपको मदद कर जाएंगे, ठीक है। तो अब अब क्या बात करते हैं हम लोग, हाँ ये तो क्या है स्फेरिकल सेल के लिए। और देखो यहाँ पे ग्राफ दे रखा है स्फेरिकल सेल के लिए। इनसाइड जो है, इनसाइड क्या है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या है, कांस्टेंट है, minus G M upon R up to radius. एक बार रेडियस पहुंच गए तो अब क्या होने वाला है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होगा भाई, डिक्रीज होगा, जीरो की तरफ जाएगा। पर यहाँ पे साइन क्या है, नेगेटिव है, तो ऐसा भी बोल सकते हो कि इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, याद रखना। अगर वर्ड में आया तो कैसे लिखना है, माइनस साइन कंसिडर करके बोलना इंक्रीज होगा, टू मूव टुवर्ड्स जीरो। अब हाँ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, हाँ तो देखो ये है स्पेशल केसेस। अब ये क्या है, हाँ ये है आपके स्फीयर के लिए। स्फीयर मीन्स क्या होना है, स्फीयर मीन्स सॉलिड स्फीयर, अंदर से भरा हुआ है। ये अगर मैं कोई ले रहा हूं मास ऑब्जेक्ट, हाँ तो ये पूरा अंदर से भरा हुआ है, तब क्या होगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट मास ऑब्जेक्ट बाहर है, बाहर कोई मास ऑब्जेक्ट है तो क्या होना है इसके ऊपर, तो भाई देखो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या लगना है, सेम ऐसे ही minus G M upon R, वही कहानी है हाँ कि बाहर वाला कोई आ गया तो क्या होगा, बाहर वाले के लिए सारी चीजें क्या हो जाएंगी, ऐसे ये सारे जो हैं ये कहाँ पे आ जाएंगे, सेंटर ऑफ मास पे इकट्ठा हो जाएंगे, ठीक है, और इसके ऊपर पोटेंशियल लगाएंगे, ठीक है। पर अब हाँ inside the sphere, inside the sphere के लिए क्या होना है, minus G M upon two R, three minus R square upon R square. ये क्या है, ये स्फीयर है। अब ये डिस्टेंस है कैपिटल आर, ये डिस्टेंस है capital R, radius of the sphere, और ये क्या है, ये है एम, हाँ inside the sphere at a distance R, ठीक है। तो इसके ऊपर पोटेंशियल क्या लगना है, तो ये पोटेंशियल लगेगा। देखोगे इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन है अपने पास, जहां पे अब ये क्या दे रखा है, minus G M upon R, हाँ, और ये क्या है, ये देखो ये कहाँ पे, ये सरफेस पे, हाँ एग्जैक्ट सरफेस पे इतना पोटेंशियल है, हाँ, और ये क्या है आपका एकदम, हाँ चलो ये स्पेशल केसेस बताता हूं मैं तुम लोगों को। पहले स्पेशल केस क्या है कि जब मैं कहाँ पहुंच रहा हूं, एट सेंटर, सेंटर के लिए क्या होना है, सेंटर के लिए मैं क्या कहूंगा, आर क्या है जीरो, सेंटर के लिए आर क्या है जीरो, तो we ऑफ जीरो क्या होना है, minus G M upon two R, हाँ थ्री।
आर की जगह क्या आएगा, zero, zero upon something is zero, तो आया क्या, सिर्फ minus G M, sorry minus three by two G M upon R. दिख रहा है, ये क्या है, सेंटर पे, एक मतलब जब डिस्टेंस क्या है जीरो, ये मास ऑब्जेक्ट कहाँ पहुंच गया, यहीं पे सेंटर पे, तब ऐसा होगा, ठीक है। अब ये मास क्या होने वाला है, ये मास देखो, मास ऐसे मूव कर रहा है सेंटर से, ऐसे मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, तो तुम देखोगे क्या हो रहा है, उसका पोटेंशियल क्या हो रहा है भाई, इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ऐसे कुछ नेचर दिख रहा है, नेचर दिख रहा है ऐसे, हाँ। और जब सरफेस पे पहुंचा, सरफेस पे पहुंचा तो क्या हो गया, minus G M upon R, और उसके बाद क्या होगा, ये ऐसे शूट करेगा, और ये किसके प्रोपोर्शनल है, वन अपॉन आर की, ठीक है। और हाँ ठीक है, तो इतना रखते हैं, या फिर इसमें कहूंगा कि मैं इनसाइड क्या है, प्रोपोर्शनल किसके हैं, आर स्क्वायर के, ठीक है। अब जो है, अब इसके बाद करते हैं हम लोग कि रिलेशन, अगर मैं सरफेस और सेंटर का रिलेशन देखूं जो पूछा जा चुका है, हाँ, तो सरफेस और सेंटर के लिए रिलेशन क्या है, आ, एक सेकेंड, इरेजर कहाँ है, हाँ तो हाँ, तो देखो V at centre, potential at centre, हाँ ये है पोटेंशियल एट सेंटर और ये है पोटेंशियल एट सरफेस, तो क्या है, three by two times, three by two times gravitational potential at surface. यही सारी छोटी छोटी चीजें पूछी जाती हैं, हाँ, और तुम ऐसे सोचते बैठोगे यार अब क्या करें, ये तो पढ़ाई नहीं है, याद ही नहीं आ रहा। तो इन सब के लिए क्या करना है, छोटी डायरी बनाओ और ऐसे जो फॉर्मूला है उनको लिखते जाओ, ठीक है, रोज देखो रोज, ठीक है, ताकि भूलने का नौबत ही ना आए, भूलने का चांस ही ना हो, देखते रहो। हाँ, कहीं भी फालतू बैठे हो, फ्री बैठे हो, बस में ट्रैवल कर रहे हो, स्कूल जा रहे हो, ट्यूशन जा रहे हो, हाँ पन्ना पलटो, देखते जाओ, ठीक है, याद रहेगा, याद रहेगा तो होगा फायदा एग्जाम में, चार मार्क ऐसे ही मिल जाएंगे, ठीक है। सो अब मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। हाँ, इसमें आ, ये नहीं है इधर, तो ये भी बता ही देता हूँ, एक टॉपिक यहाँ पे स्किप हो गया है इन लोगों से। हाँ, टेक्निकल डिपार्टमेंट का काम ये भी मुझे ही करना पड़ता है, हाँ, जो बोला जाए उतना पूरा नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और पोटेंशियल के बीच रिलेशन, ठीक है, relation between G and V, G and V, ठीक है। तो ये रिलेशन क्या है, तो ये रिलेशन है आपका G is equal to minus, minus क्या कर रहा हूं, कॉमन ले ले रहा हूं, ठीक है, याद रखोगे। इसको हम ग्रेडियंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखो ये क्या रहना है, dv upon dx i cap plus del v upon del y j cap plus del v upon del z k cap, ठीक है, याद रखना, इसके ऊपर भी क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो ये सारी चीजें मैं एक साथ इसलिए बता रहा हूं ताकि तुम ये एक साथ लिखो, हाँ, नोट डाउन करके रखे रहो, ठीक है। फिर जब न्यूमेरिकल सॉल्व करना चालू करेंगे, वो भी मैंने पहले शुरुआत के न्यूमेरिकल जो ऐसी पैटर्न में अरेंज कर रखे, अभी तुम लोगों ने देखा ही होगा शुरुआत में, तो अरेंज कर रखे हैं, जिससे क्या होगा कि तुमको फॉर्मूले के साथ रिकॉल करना, नहीं तो मैं चाहता तो ऐसे भी कर सकता था कि ये फॉर्मूला लिखा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करा दो, तो प्रेशर बिल्ड नहीं होगा। वो जो प्रेशर चाहिए हमें कि यार इतने सारे फॉर्मूले पढ़ तो लिए, अब उसको अप्लाई करते सीखना है, नहीं तो पता चला इसे हाँ फॉर्मूला देखने अभी तो आ रहा है और अप्लाई करना ही भूल गए हाँ एग्जाम में, तो वो सब कुछ यहाँ नहीं होगा। बस काम एकदम शांति से बैठे रहो, देखते जाओ, गारंटी है इसके बाहर कुछ भी नहीं आना। ये पढ़ लिया तो पक्का जितने भी क्वेश्चन आएंगे दो तीन, हाँ, और मैं कह रहा हूं कि ट्वेल्थ के भी कॉन्सेप्ट से जो एक दो क्वेश्चन आएंगे वो भी सॉल्व हो जाएंगे, यहीं पे बने रहो, मजा आएगा। तो देखो अब क्या है, एस्केप स्पीड। हाँ एस्केप स्पीड तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, पता ही है सबको, इससे तो कई क्वेश्चन बने एकदम धुआंधार, मजा ही आ जाएगा, और इतना इजी कॉन्सेप्ट कि पूछो मत, ठीक है। तो देखो एस्केप स्पीड क्या है, तो कोई भी प्लेनेट है, हाँ, अगर या फिर ऐसा सिर्फ प्लेनेट के लिए नहीं, कोई भी मास ऑब्जेक्ट है, वहां से अगर क्या करना चाह रहे हो, किसी दूसरे मास ऑब्जेक्ट को अलग कर देना चाह रहे हो, तो उससे बेहतर मैं प्लेनेट के लिए ही बोलता हूँ। हाँ, तो देखो, तो एस्केप स्पीड क्या होगा, under root two G M by R. हाँ, आर क्या रहना है, R is the distance from the centre of the mass, ठीक है, from the centre of, sorry, distance from the centre of the mass, ठीक है, जहां पे भी रखे हो आप, जैसे ये कोई प्लेनेट है या फिर ऐसा कहूं मैं कोई मास है, अब ये एम, एम क्या हो सकता है, एक बार रेडियस पे है या फिर कहीं ऊपर भी हो सकता है। हाँ, ये ऑब्जेक्ट का मास है और ये जिसको एस्केप करवाना है उसका मास है, ठीक है। तो एस्केप स्पीड क्या है, under root two G M by R. अब इसका जो है अगर मैं क्या करूं, रिलेशन खोजूं, ठीक है, तो देखो क्या होना है, तो किसके साथ, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के साथ। तो क्या होगा, under root two G M by R, two G M, R है, आर का मल्टीप्लाई आर का डिवाइड, कोई फर्क पड़ रहा है नहीं। पर ये जो होता है आपका G M by R square, G M by R square क्या होता है, तो भैया G M by R square होता है स्मॉल जी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, और ये क्या है, आर, ठीक है। और अर्थ के लिए क्या है एस्केप स्पीड, फटाफट कमेंट करो, ठीक है। तो एस्केप स्पीड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें कि अब देखो अगर अर्थ को ब्लैक होल बनना है तो वहां पे एस्केप स्पीड के लिए क्या है, तो escape speed should be greater than और equal to speed of light. अब किसी प्लेनेट के पास क्या है, गैस मॉलिक्यूल है कि नहीं, मींस एटमॉस्फेयर है कि नहीं, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, तो एटमॉस्फेयर होने के लिए क्या होना चाहिए, रूट मीन स्क्वायर स्पीड जो है, हाँ किसकी, गैस मॉलिक्यूल्स की, गैस मॉलिक्यूल्स की रूट मीन स्क्वायर स्पीड क्या होनी चाहिए भाई, छोटी होनी चाहिए किससे, एस्केप स्पीड से, समझ रहे हो, तभी। और फिर अब हर बार जो है मैं किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करूंगा, हाँ हर बार मैं किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो कर रहा हूं, तो क्या मैं बस उसको एस्केप स्पीड ही दूंगा, या फिर मैं एस्केप स्पीड से ज्यादा भी तो स्पीड दे सकता हूं। तो रिजल्टेंट स्पीड क्या होगी, तो रिजल्टेंट स्पीड जो है जब एक बार अर्थ से बाहर निकल जाएगा तो वो क्या होगा, under root V square minus V E square. V क्या है, जो स्पीड आपने अप्लाई किया, और वी ई क्या है, एस्केप स्पीड है, ठीक है। तो ये तीनों फॉर्मूला याद रखोगे, और इसके ऊपर भैया, इसके ऊपर तुम देखोगे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना ही है, याद रखना ही है, ठीक है। ये क्या है, रिजल्टेंट स्पीड है, जब किसी ऑब्जेक्ट को आप we speed से थ्रो कर रहे हो। ये क्या एटमॉस्फेयर अवेलेबल है कि नहीं, कैसे पता चलेगा, तो इससे पता चलेगा कि अगर रूट मीन स्क्वायर स्पीड क्या है, रूट मीन स्क्वायर स्पीड अगर किसी एटमॉस्फेयर की मतलब मॉलिक्यूल्स की कम है, तब, तब क्या देखोगे तुम कि वहां पे एटमॉस्फेयर अवेलेबल है, जो गैस मॉलिक्यूल है उनकी रूट मीन स्क्वायर स्पीड कम होनी चाहिए। और दूसरा, हाँ यहाँ पे ब्लैक होल बनने के लिए, ये वाला आपका ब्लैक होल बनने के लिए, ठीक है, तो इसको हमें याद रखना है, समझ गए। सो ये है। अब, अब क्या है नेक्स्ट टॉपिक, अर्थ सैटेलाइट। तो अर्थ सैटेलाइट के लिए क्या है, तो देखो, हाँ, तो सबसे पहले कोई भी अगर अर्थ, अर्थ सैटेलाइट है तो क्या है, उसकी ऑर्बिटल स्पीड क्या होती है, under root G M by R. कुछ देख के कुछ याद आ रहा है? तो देखो यहाँ पे एस्केप स्पीड और इसके बीच रिलेशन क्या है, हाँ, ऑर्बिटल स्पीड के बीच में अंडर रूट टू वी, ये क्या है, ऑर्बिटल स्पीड है, और एस्केप स्पीड क्या है, रूट टू टाइम्स ग्रेटर है किससे, ऑर्बिटल स्पीड से। नेक्स्ट टाइम पीरियड, हाँ ठीक, कोई सैटेलाइट है उसका टाइम पीरियड क्या होता है, मैंने कहा था ना है अपने पास, तो क्या है, two pi under root G M, sorry two pi R cube under root G M, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी, हाँ किसी प्लेनेट के पास, सॉरी किसी सैटेलाइट के पास काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, तो G M M upon two R. Potential energy क्या होता है, minus G M M upon R, ठीक है। सेम अब बात करें हम लोग टोटल एनर्जी की, तो टोटल एनर्जी क्या होना है, क्या करोगे भाई, kinetic energy plus potential energy add कर लोगे, तो देखो यहाँ पे minus G M M upon two R, ठीक है। अब बाइंडिंग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी क्या है, आज जिस एनर्जी की वजह से प्लेनेट के, प्लेनेट से क्या है सैटेलाइट बंधा हुआ, मतलब उसके चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, बंधा हुआ मतलब ऐसे धागे से नहीं बंधा हुआ, ठीक है, यहाँ पे एनर्जी है और वो कौन सी है, सेम यही, बस माइनस नहीं है, ठीक है। तो ये होता है binding energy G M M upon two R, ठीक है। जो टोटल एनर्जी है उसी को क्या कहते हैं हम लोग, उसी को हम लोग जो है जब मैग्नीट्यूड में ले लोगे तो क्या बनता है, बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है। ये रिलेशन याद रखना ऑर्बिटल स्पीड और एस्केप स्पीड के बीच में। नेक्स्ट टाइप्स ऑफ सैटेलाइट, तो टाइप ऑफ सैटेलाइट क्या है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, ठीक है, सब जान रहे होगे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट क्या है, the time period is 24 hours, ठीक है। टाइम पीरियड क्या होता है, 24 आवर्स, 24 घंटे होते हैं। कोई भी अगर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है तो ऐसे जैसे मान लिया जाए ये है कुछ अपना, हाँ कि ये मान लिया जाए सैटेलाइट और ये यहाँ पे कोई, सॉरी ये कोई प्लेनेट है और यह यहाँ पे कोई सैटेलाइट है इस तौर पे। तो अब देखो जैसे जैसे ये घूमेगा वैसे वैसे ये भी घूमेगा, ठीक है। तो अर्थ के लिए क्या है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के लिए 24 घंटे टाइम पीरियड है, तो इसका भी टाइम पीरियड क्या होगा, 24 घंटे। एक साइकिल कंप्लीट करने में कितना टाइम लग रहा है, 24 आवर्स ही लग रहे हैं, ठीक है। किसी और के लिए क्या होता, जो अगर किसी और प्लेनेट की बात किया जाए तो, तो उसका जो टाइम पीरियड होगा वही time period geo stationary satellite का होना चाहिए। पर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट मीन्स हम अर्थ की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हाइट इज अप्रोक्सीमेटली Three five eight hundred kilometre, ठीक है, 35,800 किलोमीटर, याद रखो, याद रखना ही है, ठीक है। Next, have the same angular speed and the sense of rotation as of earth, ठीक है, सेम एंगुलर स्पीड होगी, ठीक है। अब used for satellite communication GPS, हाँ सब लोग जीपीएस यूज कर रहे हो तो उसके लिए कौन सा सैटेलाइट काम कर रहा है? जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है तो क्या होगा, किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन को आप देख सकते हो। जैसे ये यहाँ पे है, अब यहाँ पे कोई सैटेलाइट आ गया जियो स्टेशनरी, तो वो क्या करेगा, इस पर्टिकुलर लोकेशन का कंटिन्यूअस इमेज भेज सकता है, जहां पे आप उसको सेट कर दोगे, यहाँ का या यहाँ का, जहां पे आपने उसको सेट कर रखा है उसका क्या कर सकता है, वो पर्टिकुलर इमेज भेज सकता है। हर, हर टाइम 24 आवर्स वो आपका, आपको वहां पे क्या कर सकते हो, निगरानी रख सकते हो, ऑब्जर्व कर सकते हो। Next, INSAT group is the geostationary satellite sent up by India. India के लिए, इंडिया ने कौन सा जियो स्टेशनरी सैटेलाइट लॉन्च कर रखा है, तो इनसैट, याद रखोगे, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें ही ऐसी होती हैं जो पूछी चली जाती है NEET में और तुमको याद नहीं आता है, ठीक है, कोई गारंटी नहीं है। हाँ, पर अभी तक मैंने जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से उतने क्वेश्चंस नहीं देखे, पर रेडी रहो। हाँ, ऐसा नहीं है कि नहीं देखे इसका मतलब स्किप ही कर दो, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है आपका, पोलर सैटेलाइट। तो पोलर सैटेलाइट क्या होते हैं, तो देखो, revolves in a polar orbit around the earth, ठीक है। Height is approximately 500 to 800 kilometres, ठीक है। Time period is nearly 100 minutes. हाँ याद रखना, ये क्या होता है, 100 मिनट में ये पोलर सैटेलाइट है, ऐसे पोल पे क्या करे, ऐसे गोल गोल घूम लेगा 100 मिनट में। हाँ तो याद रखना इसको। यूज्ड इन मिलिट्री स्पाइंग, हाँ अब आपको किसी कंट्री पे स्पाई करना है, सबने परमाणु मूवी देख रखी होगी, स्पाइंग करना चाह रहे तो क्या करेगा, हाँ अगर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट तो भेज नहीं पाएगा, तो क्या भेजेगा, स्पाइंग सैटेलाइट भेजेगा, ठीक है, स्पाइंग सैटेलाइट भेजेगा। और वो कौन होगा आपका, ये पोलर सैटेलाइट। देखिए सबने परमाणु मूवी कैसे वहां से प्लेनेट आ रहा है मूव करते हुए, ठीक है, और फिर वो पोखरन को देख रहा है कि क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो वो इसके लिए। फिर वेदर फोरकास्टिंग, हाँ रोज बारिश के टाइम में तुम लोग ऐसे सर्च करते हो, यार कल छुट्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, परसों छुट्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, तो कौन बताएगा, ये पोलर सैटेलाइट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ यही सेम चीज मेट्रोलॉजी में भी यही होता है, ठीक है।
वेदर वेदर कुछ फोरकास्टिंग के लिए यूज करते हैं। क्या तो अब देखो ये जो है पोलर सैटेलाइट, हाँ, और यहाँ पे क्या लिख के रखा हूं मैंने, it helps government and industries understand and prepare for the risk of natural disasters like flood, fire, wind, storms. ठीक है, तो इन सब के लिए हेल्प तो करता ही है, साथ साथ ये जो देख रहे हो ना एक्चुअल ये मेन काम है। हाँ, जब वॉर हो रहा हो या फिर किसी को स्पाई करना है, जैसे अब देख लो इंडिया के ऊपर क्या करता है चाइना, हमें ऐसा स्पाइंग करना चाहता है तो अब तो कभी कभी बलून भेजता है। हाँ, ये पोलर सैटेलाइट नहीं भेज सकता तो क्या कर रहा है, बलून भेज रहा है, बलून में सारी चीजें सेट करके। देखा करो, न्यूज से अवेयर रहो, करंट अफेयर भी देखा करो, ध्यान दो। सो, सो अब है नेक्स्ट टॉपिक वेटलेसनेस। तो वेटलेसनेस में क्या हो रहा है, तो देखो वेटलेसनेस में क्या होता है कि जब आपके ऊपर सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ही लग रहा हो तो उस टाइम क्या होता है, वेटलेसनेस बोलते हैं। उस कॉन्सेप्ट को हम क्या बोलते हैं, वेटलेसनेस। देखो देखो weightlessness occurs when there is no force support on your body such as when you are in free fall. जब फ्री फॉल हो रहा हो, ठीक है, सिर्फ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लग रहा हो, तब जो होता है उसका, उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, वेटलेसनेस। कभी आप लोग अम्यूजमेंट पार्क में गए होगे, हाँ, तो वहां पे देखा होगा 90 डिग्री वाला जो होता है, हाँ, 90 डिग्री वाले से जब आपको ऐसे ड्रॉप करता है सडन, हाँ, जहाँ पे अरे है इमेज लगा रखा है, टेक्निकल डिपार्टमेंट वाले भी काम कर रहे हैं यार। तो देखो क्या हो रहा है, जब ये ड्रॉप कर रहा है तो उस टाइम जो है ग्रेविटेशनल क्या होता है, आप सीट से ऊपर उठ जाते हो। हाँ, जैसे ही ड्रॉप करता है तो क्या होता है, सीट से ऊपर उठ जाते हो और ऐसे मूव करते हो, कुछ टाइम के बाद क्या होता है, सीट पे आ जाते हो। ठीक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, वेटलेसनेस। जब सिर्फ ग्रेविटी है, हाँ, सिर्फ ग्रेविटी के वजह से आप क्या कर रहे हो, फ्री फॉल कर रहे हो। हाँ, which is a non contact force, can't be felt without an opposing force. हाँ, तो देखो एग्जाम्पल क्या है, astronaut orbiting earth and people temporarily suspended above the seat on an amusement park. ठीक है, तो ये है आपका। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, सारे जो एग्जाम्पल्स, मतलब सॉरी, सारे जो फॉर्मूलाज थे ये कवर कर लिए। हाँ, अब जो है हम लोग न्यूमेरिकल्स की तरफ मूव करते हैं। ठीक है, सो अब सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the kinetic energies of a planet in an elliptical orbit about the sun at a position A, B and C are Ka, Kb and Kc respectively, where AC is the major axis, SB is the perpendicular to AC at the position of the sun S as shown in the figure. Then, हाँ, kinetic energy K, Is less than K B less than K C, K is greater than K B greater than K C. यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं और ये देखो ये कब पूछा गया है, 2018 में। सारे PYQ और जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे सब यहाँ पे कवर होंगे। बने रहो और फटाफट कमेंट करो। अगर तुमको आंसर आ रहे हैं तो तुरंत तुम लोग क्या करोगे, कमेंट डाउन करोगे। तो अब यहाँ पे क्या होने वाला है, काइनेटिक एनर्जी सबसे ज्यादा कहाँ होगी, तो जहाँ पे स्पीड सबसे ज्यादा होनी है, तो मैक्सिमम स्पीड किसके पास है, हाँ ए पॉइंट के पास। ए क्या है, पेरिहेलियन है ना, जो सन के सबसे नजदीक का पॉइंट है, और सी क्या है, एपीहेलियन है, जो सन के सबसे दूर का पॉइंट है। यहाँ पे स्पीड क्या है, मिनिमम। अभी हम लोगों ने फॉर्मूला देखा था, ठीक है। तो क्या होने वाला है, काइनेटिक एनर्जी ए पॉइंट के पास सबसे ज्यादा रहेगी, फिर उसके बाद बी के पास, फिर उसके बाद सी के पास। तो K is greater than K B greater than K C, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following is the evidence to show that there must be a force acting on earth and directed towards the sun? हाँ, तो क्वेश्चन समझ रहा है क्या है, और ये कब पूछा गया है, 1980 में, ठीक है। सारे जितने भी PYQ पूछे गए सब इंपॉर्टेंट, तो ऐसा नहीं कि 1980 का इसको क्या करना है। मैंने क्या किया है, सब अरेंज किया इजी से हार्ड की तरफ। हाँ, पहले शुरुआत में कुछ क्वेश्चंस तुम देखोगे कि तुमको रिलेटेड टॉपिक से मिलते जाएंगे, जैसे हमने अभी फॉर्मूलेस देखे, हाँ उस फॉर्मूले से अरेंज किया। फिर उसके बाद जो क्वेश्चन है रैंडम होंगे कि हर एक क्वेश्चन कि कौन सा कहाँ से आ रहा है, ताकि तुम लोग को फॉर्मूला अप्लाई करते बने, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करो यहाँ पे इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा। तो भाई कौन है, revolution of the earth around the sun, ठीक है। कौन एविडेंस है, क्या है, ओहो क्या हो गया ये, हाँ क्या एविडेंस है जो ये बता रहा है कि there must be a force acting on earth. ऐसा क्या है, क्या प्रूफ है जिसकी वजह से तुम बोल सकते हो कि हाँ भाई अर्थ के ऊपर कोई फोर्स लग रहा है। तो क्या है कि अर्थ क्या कर रहा है, सन के अराउंड रोटेट कर रहा है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मूव करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो देखो, Kepler's third law states that square of the period of revolution T of a planet around the sun is proportional to the third power of average distance between sun and the planet. T square is equal to K R cube, where K is constant. ठीक है, ये है केपलर का थर्ड लॉ। टाइम पीरियड का square is directly proportional to the cube of semi major axis. ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि यहाँ पे बताओ के क्या है, हाँ relation between G and K. तो देखो एक तो ये तरीका है कि पूरा सॉल्व करूं मैं, या फिर एक ये तरीका है कि तुमको फॉर्मूला याद है क्या जो अभी हमने देखा। तो फॉर्मूला क्या था, T square is equal to four pi square upon four pi square upon G M R cube, ठीक है। तो टी स्क्वायर और आर क्यूब के बीच यही रिलेशन था। तो जो कांस्टेंट की जगह कौन है, कांस्टेंट की जगह के है। हाँ, तो के किसके इक्वल है, four pi square upon G M. हाँ, तो रिलेशन कैसा है अपना, तो देखो यहाँ पे G M K equal to four pi square, search करो क्या ऐसा कोई ऑप्शन है, तो हाँ हमारे पास ऐसा कोई ऑप्शन है, option C, G M K is equal to four pi square. Easy है, बस वीडियो देखते जाओ, गारंटी इससे जितने भी क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में सब तुमसे बन जाएंगे, कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। पूरे दो क्वेश्चन आए तो दो, तीन आए तो तीन, पूरे बारह के बारह मार्क्स एक साथ तुमको मिल जाएंगे। बस बने रहो, देखते रहो। अब नेक्स्ट, तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, suppose the gravitational force varies inversely as the nth power of distance, then the time period of planet in circular orbit of radius r around the sun will be proportional to, ठीक है। और ये क्वेश्चन कब पूछा गया, तो ये क्वेश्चन पूछा गया आपका 2018 में, ठीक है, याद रखोगे। अब नेक्स्ट क्या है, तो अब क्या बोल रहा है कि फोर्स क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर की पावर एन के, ठीक है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो प्रोपोर्शनैलिटी हटाऊंगा तो कोई कांस्टेंट आएगा के आर की पावर एन, ठीक है, ये है के आर की पावर एन। और ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से क्या अराइज हो रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स, सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है ना, तो सेंट्रीपिटल फोर्स अराइज हो रहा है, तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, एफ। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, M V square by R, ये क्या है, के आर की पावर एन। तो अब क्या होना है, we square क्या होगा, आर डिवाइड में इक्वल टू उस साइड गया तो के आर, एम मल्टीप्लाई में इधर आया तो आर एन पावर एम, के और एन क्या है, कांस्टेंट, तो we square क्या हो जाएगा, we square हो जाएगा आपका के डैश, ये के और एम को मैं नया कांस्टेंट ले लेता हूं, और यहाँ पे आर की power n minus one, R ऊपर था डिवाइड में आया तो माइनस, ठीक है। अब मूव, तो ये क्या हो जाने वाला है, v क्या हो जाएगा आपका, तो v हो जाएगा under root K dash R की power n minus one upon two. पर मुझे v नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड के लिए क्या करूंगा, two pi r upon T, इसको नया कांस्टेंट बोल दो के डबल डैश, हाँ आर ये क्या है, N N N minus one upon two, तो ये डिवाइड में इक्वल टू उस साइड भेज दो और ये टू पाई मल्टीप्लाई में इधर भेज दो, तो टी क्या हो जाएगा आपका, हाँ R N minus one upon two plus one, ठीक है। और चलो मैं एक स्टेप ओपन ही कर देता हूं आपके लिए, ठीक है, ताकि तुमको कंफ्यूजन ना हो। तो ये देखो यहाँ पे क्या होना है, two pi R into R N minus one upon two, ठीक है। जिनका मैथ्स कमजोर होगा उनके लिए ये के डबल डैश इंटू टी। तो अब देखो ये के डबल डैश और ये टू पाई कांस्टेंट है, साइड करो उसको, हाँ तो टी किसके, टी क्या आ जा रहा है, R N N upon two minus one upon two plus one, ठीक है, minus one upon two plus one क्या होने वाला है, तो टी क्या हो जाएगा, और यहाँ पे चलो नया कांस्टेंट, तो ये क्या हो जाएगा R N by two plus one upon two, तो इसको क्या लिख सकते हो, R N plus one upon two. Clear है। तो टाइम पीरियड किसके प्रोपोर्शनल होने वाला है, N plus one upon two के। चलो ऑप्शन देखते हैं, तो कौन सा ऑप्शन राइट है, पहला वाले। क्लियर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब, तो देखो if the mass of the sun were 10 times smaller and the universal gravitational constant were 10 times larger in magnitude. Gravitational constant क्या है, 10 टाइम्स बड़ा है और मास ऑफ सन क्या है, 10 टाइम छोटा है। Which of the following is not correct, इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। तो देखो क्या है पहला option, rain drop will will fall faster, ठीक है, walking on the ground would become more difficult, time period of simple pendulum of the on the earth would decrease, G on the earth will not change. अब ये तीनों ऑप्शन ऊपर वाले जो दिख रहे हैं, हाँ ये तीनों ऑप्शन किसके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के ऊपर ही डिपेंड कर रहे हैं। देख रहे हो, rain drop will fall faster, तो ग्रेविटी अगर ज्यादा होगी तो ज्यादा फास्ट होगा। हाँ तो चेक करना पड़ेगा क्या ऐसा कुछ हो रहा है, ग्रेविटी का कोई रोल है। देख रहे हो टाइम पीरियड के लिए फॉर्मूला क्या है, two pi under root L upon G, वहां पे भी जी है। हाँ वॉकिंग, हम वॉक कर रहे हैं अर्थ पे तो क्या हो रहा है भाई, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है। हाँ और वो बहुत ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कम है, इसी के लिए आसानी से वॉक कर पा रहे हो। अगर कहीं पे ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा होगा तो वहां पे वॉक करना बहुत मुश्किल होगा, जैसे पता होगा जुपिटर पे हम चल नहीं पाएंगे। तो अब चेक करते हैं जी क्या है। तो देखो मैं जानता हूं अर्थ के लिए क्या है ये, G M E upon R E square. तो नया ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या रहने वाला है, जी क्या है, तो देखो वह ten times larger in magnitude, gravitational constant क्या हो रहा है, दस टाइम बड़ा हो जा रहा है ओरिजिनल के। जी M E R E square. तो देखो जी डैश क्या हो गया, टेन जी, जी डैश क्या हो गया, टेन जी। इसका मतलब कि जी क्या है भाई, चेंज हो जा रहा है, तो ये ऑप्शन राइट है आपका। नेक्स्ट, तो देखो at what temperature will the RMS speed of oxygen molecule become just sufficient for escaping from the earth atmosphere. हाँ, तो कितनी आरएमएस स्पीड होनी चाहिए या जिससे क्या होगा कि वो एस्केप कर जाएगा, तो आरएमएस स्पीड को किसके इक्वल होना चाहिए, एस्केप स्पीड के बराबर होना चाहिए। और ये एस्केप स्पीड कब अचीव कर रहा है, तो कितने टेम्परेचर पे अचीव कर रहा है, क्वेश्चन समझ रहा है, कितने टेम्परेचर पे, at what temperature will the RMS speed of oxygen molecule will become just sufficient for escaping earth surface. तो अब देखो, हाँ क्या करना पड़ेगा, एटमॉस्फेयर मैं क्या जान रहा हूं कि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, थ्री बाई टू के बी टी, हाँ गैस मॉलिक्यूल के लिए। तो अब ये हाफ एम, ये जो है वी, ये क्या है, आरएमएस स्पीड यहाँ रहती थी, याद होगा तो, तो वी की जगह क्या है, वी आर एम एस, हाँ सॉरी वी आर एम एस की जगह कौन है, V three by two K V T. तो क्या कर रहा हूं, टू से टू कैंसिल, और मुझे क्या चाहिए, टेम्परेचर चाहिए। तो टेम्परेचर का फॉर्मूला क्या बनेगा, एम वी ई का स्क्वायर, एम वी का स्क्वायर अपॉन थ्री के बी, ठीक है। अब देखो मास दे रखा है two point seven six ten to the power minus twenty six, हाँ तो यहाँ पे रख दो two point seven six ten to the power minus twenty six. Escape speed अपने को पता है eleven point two ten to the power three का स्क्वायर अपॉन थ्री के बी क्या होता है one point three eight ten to the power minus twenty three. देखो कांस्टेंट तुमको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है उतना खास, तुमको मिलते ही है एंट्रेंस एग्जाम में। तो आप बस इसको सॉल्व करो तो आंसर क्या आएगा, eight point three six ten to the power four kelvin. Move करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A body of mass 60 g experience a gravitational force of 3 Newton where placed, when placed at a particular point, the magnitude of gravitational field intensity at that point is, बराबर। तो फोर्स क्या होता है, mg, और g ही क्या है, इसको तुम ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोल सकते हो, ग्रेविटेशनल फील्ड बोल सकते हो, या ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी भी बोल सकते हो। तो मुझे क्या पूछ रहा है, the magnitude of gravitational field intensity, तो g क्या है, F upon M। F कितना है, a body of mass 60 के 60, हाँ तो 60 ग्राम एक्सपीरियंस 3 न्यूटन, तो g Three into ten to the power minus three. Solve करो, three into ten to the power three divide by sixty, ठीक है, कितना हो जाएगा ये, three thousand divide by sixty, fifty newton. हाँ, तो क्या है option, fifty newton per KG. Next, two bodies of mass m and 9m are placed at a distance r. The gravitational potential of the line joining of the body where gravitational field equals to zero. तो अब देखो ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाने का चांस है। तो अब क्या बोल रहे हैं कि जहां पे ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो हो जा रहा है वहां पे बताओ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या है। तो अब क्या है, दो मास है, एक है m और एक है nine m, placed at a distance r, दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है भाई, r है। तो अब ये m इधर पे है नाइन एम, तो ये डिस्टेंस क्या है, सपोज करता हूं x डिस्टेंस पे क्या है, ग्रेविटेशनल फील्ड है जीरो। तो अब क्या होने वाला है, g क्या होगा आपका, G M upon X square plus हाँ G nine M upon R minus X का होल स्क्वायर। जी क्या है, नेट एक्सेलरेशन क्या है, ये है, इसको चलो नेट बोल देता हूं, नेट क्या है, जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा, G M upon X square, हाँ, और ये ओ सॉरी ये वाला ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन इसके लिए इस तरफ, इसके लिए इस तरफ, तो यहाँ प्लस नहीं, यहाँ आएगा माइनस, ठीक है, तो ये माइनस रखो इधर, ये भाई क्या है, हाँ, तो अब G M minus nine G M R minus X का होल स्क्वायर, ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये माइनस है इक्वल टू के इस साइड आया तो plus nine G M R minus X का whole square G M upon X square cancel. तो ये क्या हो जाना है, ये देखो डिवाइड में इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई, तो nine is equal to R minus X upon X का होल स्क्वायर, ठीक है, रूट ले लो दोनों तरफ, तो three is equal to R minus X upon X plus minus three आएगा, पर माइनस थ्री लोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है, इसी के लिए वो नहीं। तो यहाँ पे three x equal to R minus X, तो माइनस एक्स इक्वल टू के साइड आया तो, तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस एक्स, तो एक्स क्या आ रहा है, R upon four. X क्या आ रहा है आपका? आर अपॉन फोर। तो आर अपॉन फोर पे क्या है? हाँ, ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो है। तो पोटेंशियल क्या होगा वहां पे? तो देखो पोटेंशियल क्या रहना है, आ, लिखते हैं यहाँ पे v is equal to हाँ G M minus G M upon x minus G nine M upon क्या आएगा, आर माइनस एक्स। देखो यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे ये लोग ऐड होते हैं, हाँ, पर ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या अपोजिट डायरेक्शन में होगा ना, एक अपनी तरफ खींचेगा एक अपनी तरफ खींचेगा, हाँ, तो इसी के लिए यहाँ पे आता है माइनस, हाँ, और ये तो पोटेंशियल होता ही नेगेटिव है। तो अब देखो जी एम अपॉन एक्स, तो जी एम एक्स की जगह क्या है, आर अपॉन फोर, हाँ, minus nine G M R, X क्या है, आर अपॉन फोर, ठीक है। तो अब अब क्या करते हैं हम लोग, ये क्या आ रहा है, minus minus four G M by R, यहाँ पे R minus R by four करोगे तो क्या आना है, हाँ नाइन जी एम, हाँ थ्री आर बाई फोर, क्या हो जाएगा ये, थ्री से नाइन गया, हाँ, तो ये क्या हो जाना है, फोर ऊपर जाएगा तो फोर थ्री जार ट्वेल्व, तो ये क्या है minus four G M upon R, और ये twelve G M upon R, clear है। तो आया क्या आपका minus sixteen G M upon R, clear है। तो ऐसा, तो ये होने वाला है पोटेंशियल। तो कौन सा ऑप्शन राइट है, तो ऑप्शन अपना राइट है डी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, a body weighs 200 newton on the surface of earth, हाँ, how much will it weigh half way down the center of the earth. हाँ, हाफ वे डाउन जब है, हाँ, ये अपना अर्थ है। अब सरफेस पे क्या है, उसका मास है, वेट क्या है 200 न्यूटन। अब हाफ वे डाउन में ये अगर मैं कहूं कि पूरा क्या है आर ई, तो जब डेप्थ क्या है आर ई बाई टू, तो यहां पे उसका वेट क्या है, ठीक है, तो खोजते हैं। तो मैं जानता हूं जी एट डेप्थ डी क्या होता है, G one minus D upon R E, clear है फॉर्मूला। अब G one minus R E upon two R E क्या होना है, तो ये इसको अरेंज कर लो, जी वन माइनस हाँ R E upon two R E, R E से आर ई क्या है, हाँ तो जी एट डेप्थ डी, ठीक है, तो सॉरी, तो ये क्या हो जाना है, जी दिख रहा ना, G one minus one by two, ये थोड़ा सा आर ई है वो, तो one minus one by two क्या होने वाला है, हाफ जी बाई टू। अब यह है जी एट डेप्थ डी, हाँ मास का मल्टीप्लाई कर दो, M G at depth D is equal to M G by two. ये क्या है, हाँ ये मुझे पता नहीं है, वेट एट डेप्थ डी, और वेट ये क्या है, जी ऑन सरफेस है, तो वेट ऑन सरफेस क्या है, 200, 200 बाई 2, 100। क्लियर है, कौन सा ऑप्शन राइट है, तो 100 न्यूटन वाला। क्लियर है, जिनको हाँ स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट लेते जाओ, हाँ वीडियो पॉज करके या फिर लिखते जाओ साथ साथ, ठीक है, और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, जो भी आंसर पता चल रहा है तुरंत कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। Next, imagine earth to be a solid sphere. If the value of acceleration due to gravity at a depth d below Earth's surface is the same as its value at a height h above its surface is equal to g by 4. Depth पे, हाँ ये अर्थ है, तो क्या बोल रहा है, डेप्थ पे और हाइट पे, h height पे, दोनों जगह पे ही क्या है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है, g upon four, g upon four. तो बताओ रेशियो h अपॉन डी क्या होगा, तो कैसे करूँगा मैं, तो मैं जान रहा हूँ जी एट हाइट h के लिए, देखो यहाँ पे तुम one minus two H upon R E वाला फॉर्मूला नहीं ले सकते, क्यों, क्योंकि एच बहुत छोटा नहीं है। तो क्या फॉर्मूला लेने का, G one plus H upon R E का स्क्वायर। क्लियर है। तो अब देखो मुझे क्या बोल रहे हैं, एच हाइट पे हाँ क्या है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी अपॉन फोर है, ठीक है, इज इक्वल टू जी, हाँ बेटा दिख रहा है, G one plus H upon R E का स्क्वायर, जी से जी कैंसिल, ठीक है। अब तो क्या हो जाएगा, four is equal to one plus H upon R E का स्क्वायर, तो फोर की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, टू।
One plus h upon R E. Root ले लिया दोनों तरफ, तो माइनस टू भी ले सकते हो, पर उससे आंसर वापस से नेगेटिव आएगा। ठीक है, थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो पता चलने लगेगा। तो ये देखो प्लस वन इक्वल टू के साइड आया तो minus one, two minus one, one, h upon R E. तो भैया हाइट क्या आ रहा है, आर ई के बराबर। ठीक है, अब बात करते हैं किसकी, डेप्थ की। तो डेप्थ पे लिए क्या है, जी एट डेप्थ डी के लिए क्या है formula, G one minus D upon R E. ठीक है, तो अब ओहो ये क्या है, G upon four G one minus D upon R E, G से जी गए, हाँ तो बचा क्या, one upon four is equal to one minus D upon R E. Negative है, इक्वल टू के इस साइड ले आया, पॉजिटिव है इक्वल टू के उस साइड ले गया, minus one minus one by four, three upon four R E, R E divide में था, इक्वल टू के उस साइड गया। ठीक है, तो डी मिल गया, एच मिल गया। अब मुझे क्या चाहिए, रेशो एच अपॉन डी का। तो एच तो क्या है, एच अपना सिंपल सा आर ई है, और डी क्या है, डी है अपना three upon four R E. Clear, R E R E गया, आर ई आर ई गया, तो एच अपॉन डी किसके इक्वल आया, फोर अपॉन थ्री के। ठीक है, तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन राइट है, तो सेकंड। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, starting from the centre of the earth having radius R, the variation of g acceleration due to gravity is shown by which of the following. देखो ये एक ग्राफ वाला क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2016 में, और ये हमने अभी देखा, हाँ फॉर्मूले वाले में हम लोग अभी देख रहे थे, हाँ कि कैसे डेप्थ मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन वेरी कैसे कर रहा है। तो जब तक सरफेस तक पहुंचोगे तो क्या होने वाला है, सरफेस तक पहुंचते पहुंचते, हाँ जी क्या होगा, इन क्या बोलते हैं, लीनियरली राइज करेगा, उसके बाद रैपिडली डिक्रीज करेगा। तो कौन सा ऑप्शन राइट है, सी वाला। कौन सा ऑप्शन राइट है, सी वाला। ठीक है, next, the work done to raise a mass m from the surface of the earth to a height h which is equal to radius of earth is. ठीक है, किस क्या कर रहा हूं मैं कि ये जो है अर्थ है, ये इसका रेडियस आर ही है। अब क्या कर रहा हूं, किसी ऑब्जेक्ट को मैं रेज कर रहा हूं कहां तक, आर ई हाइट तक ही अर्थ के सरफेस से ले जाना चाह रहा हूं। हाँ, तो बताओ कितना वर्क करना पड़ेगा। एकदम सिंपल है, वर्क का फॉर्मूला क्या है, F dot D R, R one to R two. F क्या है? G M E M upon R square D R. Limit क्या है? R one to R two. Constant क्या क्या है? G M E M constant है, बाहर निकालो तो जी एम ई एम बाहर, one upon R square D R, R one to R two. ठीक है, अब ये जो है one upon R one square का तुम क्या करोगे, sorry one upon R square का क्या करोगे तुम, हाँ इंटीग्रेशन करो तो ये क्या होने वाला है, जी एम ई एम, यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर की पावर क्या है माइनस टू, तो ऊपर जाएगा तो minus two plus one divide by minus two plus one, power plus one divide by power plus one. और आर वन क्या था, देखो इनिशियल पॉइंट क्या है, हाँ इनिशियल पॉइंट क्या है भाई, रेडियस ऑफ अर्थ है, और फाइनल क्या है, two time radius of earth. Final क्या है, two time radius of earth. तो आर वन को क्या लिखूंगा मैं, आर ई, और इसको टू आर ई। तो यहां पे लिखो, लिमिट डालो R E to two R E, clear है। तो अब ये माइनस वन माइनस बाहर minus G M E M, यहाँ पे माइनस टू प्लस वन है मतलब वन अपॉन आर. ठीक है, तो अब क्या करूंगा, पहले upper limit minus lower limit, तो क्या होने वाला है, minus G M E M one upon two R E minus one upon R E. Half time R E में से वन टाइम आर ई गया, वन अपॉन आर ई गया तो हाफ में से वन जाएगा तो माइनस हाफ बचेगा, तो ये क्या हो जाना है, minus minus plus G M E M upon two R E. समझ रहे हैं ना, minus half R E, minus half upon R E बचता, तो इसी के लिए माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस। अब आर ई का मल्टीप्लाई आर ई का डिवाइड, तो ये क्या होने वाला है, G M E R E square क्या होता है, हाँ G M E upon R E square क्या होता है, स्मॉल जी। तो ये क्या होगा, वन अपॉन टू एम, ये बचा हुआ है, ये क्या होगा जी, और यहाँ पे आर ई। तो अब चेक करो कौन सा ऑप्शन राइट है।
हाँ, half M G R, R क्या है, आर ई ही है, ठीक है। चलो तो अब जो है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कमेंट करते जाओ, ऑप्शन जैसे ही तुमको पता चल रहा है ना, मेरे साथ सॉल्व करो, जिसका पहले सॉल्व हो रहा है वो लोग तुरंत कमेंट करो, ठीक है। तो अब a body weights 72 newton on the surface of earth, what is the gravitational force on it at a height equal to half of the radius of the earth? देख रहे हो कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, हाँ सारे क्वेश्चन कनेक्टेड हैं, एक के बाद हाइट डेप्थ हाइट डेप्थ चल रहा है। हाँ तो अगर तुम लोग एक क्या कर रहे हो PYQ भी प्रॉपर अच्छे सॉल्व करोगे तो तुमको आइडिया आने लगेगा। और मैं गारंटी ले रहा हूँ जितना मैं क्वेश्चन के आने वाला हूँ उतना तुम अगर अच्छे से करते हो तो कोई भी क्वेश्चन तुम्हारा बाकी नहीं रहेगा जो इस चैप्टर से आएगा, ठीक है। तो अब a body weight 72 newton on the surface of earth, what is the gravitational force on it a height equal to half of the radius of earth? तो हाफ जब रेडियस कर दे रहा है तब क्या है, हाँ उसका वेट, तो कैसे बताऊंगा मैं, तो g of height g at h क्या है, g one plus h upon R E का होल स्क्वायर। कोई भी one minus two h upon R E नहीं लेगा। हाँ वो कब है, तभी जब क्या है एच बहुत छोटा है, लगभग नेग्लेक्ट कर सकते, तब वो चलेगा, यहां नहीं चलेगा, ठीक है। तो अब क्या करने वाला हूं मैं, ये क्या है हाफ हाफ लेना है, तो g at height h g one plus R E upon two into R E का स्क्वायर गया। तो ये क्या होने वाला है, g at height h g one plus one upon two, three upon two का स्क्वायर, थ्री अपॉन टू का स्क्वायर क्या होने वाला भाई, g at height h four by nine g, m का मल्टीप्लाई कर दो, कर दिया एम का मल्टीप्लाई। अब एम जी कितना दे रखा है, ये है 72 न्यूटन, हाँ ये क्या है 72 न्यूटन, और ये क्या होने वाला है वेट एट हाइट एच, तो four upon nine seventy two, nine eight jar eight four jar thirty two newton. तो कौन सा ऑप्शन राइट है, हाँ चलो जिसको स्क्रीनशॉट लेना ले लो, और कौन सा ऑप्शन राइट है तो भाई ऑप्शन D, ठीक है। तो ऐसे तो देख रहे हो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट चल रहे हैं और यही है जो तुमको मदद करेंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो देखो वापस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाँ 2016 में पूछा गया। हर, हर एक क्वेश्चन पे यहाँ पे मेंशन किया है कौन से ईयर में पूछा गया, ठीक है। तो अब देखो, at what height from the surface of earth the gravitational potential and the value of G are minus five point four ten to the power seven joule per kg meter square and 6 meter per second square respectively. Take the radius of earth as 6400 kilometer, ठीक है। तो, तो पूछ रहा है कि ऐसे कौन से हाइट पे, हाँ, कौन से हाइट पे जो है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू ये हो जाएगी, ठीक है। पोटेंशियल की वैल्यू ये हो जाएगी और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू 6 हो जाएगी। तो क्या करूँगा मैं, तो देखो क्या करते हैं, v अपॉन g, हाँ रेशियो ले लेते हैं। तो v का फॉर्मूला क्या है, माइनस, हाँ minus G M upon R, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या है, G M upon R square, gravitational acceleration का। तो क्या होने वाला है, जी एम से जी एम कैंसिल, तो v अपॉन जी किसके इक्वल आया, तो v अपॉन जी आ रहा है minus R square upon R के, तो ये भी कैंसिल। V क्या गिवन है, तो भाई v गिवन है minus five point four ten to the power seven, G कितना है 6, equal to minus R, minus से ही माइनस गया, हाँ 6 से 5.4 को कट करो तो ये क्या आएगा, सिक्स नाइन point nine into ten to the power seven R. तो इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड इंटू चार पॉइंट मैंने क्या कर दी, 10 की पावर 4 को मैंने इसमें शिफ्ट कर दिया, हाँ तो ये क्या बचेगा, ten to the power three R. ऐसा क्यों किया मैंने, हाँ ये किसमें है, मीटर में, दिख रहा है ये मीटर में है, ये जूल में है। जूल क्या होता है, KG metre square per second square. तो अब आर क्या आ रहा है, 9000 किलोमीटर, आर क्या आ रहा है, 9000 किलोमीटर। तो अब जो है ये आर मिल चुका है, हाँ तो ये आर क्या है, R E plus H, R E plus H क्या है, 9000 किलोमीटर, और एच क्या होने वाला है भाई, Nine thousand minus R E, R E कितना होता है सिक्सटी फोर हंड्रेड, ठीक है, जीरो जीरो सिक्स और ये टू, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड किलोमीटर। चेक करो कहाँ है, तो ऑप्शन बी ये है आपका राइट आंसर। तो अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the escape velocity from the earth surface is V. The escape velocity from the surface of another planet having radius 4 times that of Earth and same mass density is. हाँ, तो अब कितना है खोजना चालू करते हैं। तो मुझे क्या चाहिए, एस्केप वेलोसिटी और रेडियस ऑफ अर्थ और डेंसिटी के बीच में रिलेशन चाहिए। तो क्या करूँगा मैं, तो मैं जान रहा हूँ एस्केप स्पीड क्या है। तो एस्केप स्पीड जो है उसका फॉर्मूला क्या है, v under root two G R E, याद है। ये जी क्या था, two G M E upon R E square, ठीक है, इंटू आर ई। तो आर ई से आर ई कैंसिल, तो आया क्या, अंडर रूट टू जी हाँ अपॉन आर ई। और मास ऑफ अर्थ क्या है, अब मुझे क्या चाहिए, डेंसिटी के बीच रिलेशन चाहिए ना। तो डेंसिटी क्या करता हूं मैं, मास को कन्वर्ट करता हूं, density into volume, four by three pi R E cube. तो क्या होने वाला है, ये आर ई है, ये क्यूब है, कैंसिल हो गया। तो आया क्या, ये देखो आर ई स्क्वायर बाहर, आर ई फोर टू जा एट पाई अपॉन थ्री जी, हाँ जी रो, कुछ बाकी है, एट जीरो आर ई तो बाहर चला गया, पाई, बराबर। तो ये है आपका रिलेशन, ठीक है, आर ई और डेंसिटी के साथ। तो अब क्वेश्चन में क्या गिवन है कि एस्केप स्पीड अर्थ के लिए क्या है, वी है। एस्केप स्पीड अर्थ के लिए क्या है, वी है। तो वी क्या बोलता हूं मैं, हाँ R E eight by three pi G rho, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, तो ऐसा कोई प्लेनेट जिसका रेडियस क्या है, फोर टाइम्स है, जिसका रेडियस क्या है भाई, फोर टाइम है। तो स्पीड ऑफ प्लेनेट क्या होने वाला है, एस्केप स्पीड ऑफ प्लेनेट के लिए फोर आर ई, रेडियस से कंपेयर, अर्थ के कंपैरिजन में उसका रेडियस चार गुना है, और डेंसिटी क्या है, सेम है, eight by three pi G rho. तो अब ये देखो, ये सेम है, ये सेम है, R E R E same है, कैंसिल आउट। तो अब V upon V P is equal to one upon four, four divide में इक्वल टू को सट गया, तो वी पी क्या है, फोर वी। तो एस्केप स्पीड ऑफ प्लेनेट क्या होने वाला है, four time हाँ, escape speed of earth. Next, next question क्या है? A particle of mass m is projected with a velocity v is equal to kv, where k is less than 1 from the surface of earth. V is equal to escape velocity. The maximum height above the surface reached by the particle is, हाँ, मैक्सिमम हाइट रीच करने पे क्या होता है? तो एक चीज हम जानते हैं, मैक्सिमम हाइट रीच करने पे स्पीड क्या हो जाती है? जीरो हो जाती है। तो मुझे क्या चाहिए? हाँ, कि, अ, from the surface of earth the maximum height above the surface of the particle. तो मुझे मैक्सिमम हाइट चाहिए, तो खोजता हूं। तो क्या करूंगा मैं? Initial kinetic energy plus initial potential energy equal to K F plus U F. अब ये के आई क्या है? हाँ, के आई पता नहीं है। यू आई क्या है? Minus G M M upon R, ठीक है। के एफ क्या है? हाँ, तो के एफ क्या होने वाला? मैक्सिमम हाइट पे स्पीड जीरो। यू एफ क्या रहेगा? Minus G M M upon R plus H. Clear है? अब तो के आई को क्या लिख सकता हूं मैं? हाफ एम वी स्क्वायर, हाँ, जो इनिशियल स्पीड दे रहे हो ये माइनस इक्वल टू के उस साइड भेज दो, G M M upon R minus G M M upon R plus H. LCM ले लो कॉमन निकाल के, तो कॉमन क्या है? जी एम एम। तो एलसीएम क्या होगा? यहाँ पे देखो R into R plus H, यहाँ पे R plus H minus R, minus R plus R गया। तो अब ये क्या हो गया? हाफ एम वी स्क्वायर है, एम से एम गया, ठीक है, एम से एम गया, तो बचा क्या? V square is equal to G M H, हम G M H R R plus H, ठीक है। तो मुझे खोजना है एच है, और ये वी क्या हो जाने वाला है? तब वी को हम लिख देंगे के वी, हाँ वी को क्या लिख देंगे भाई? के वी, ठीक है। क्यों? स्पीड क्या है? इनिशियल स्पीड तुमने के वी दे रखा है, तो ये क्या हो गया? के स्क्वायर। वी स्क्वायर क्या होने वाला है? Two G M E upon R, ठीक है, यही तो है एस्केप स्पीड। स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा? रूट हट जाएगा, G M H upon R R plus H, R से आर गया, जी हाँ ये क्या है? मास ऑफ अर्थ, ये भी मास ऑफ अर्थ ही है, ठीक है। ये तो अब यहाँ पे हाँ क्या किया जाए, ये r प्लस h डिवाइड में इक्वल टू के उस side k square r k square h equal to h, ठीक है, प्लस h है कि प्लस के स्क्वायर एच है, तो इसको क्या करते हैं, प्लस इक्वल टू के उस साइड भेज दो, तो के स्क्वायर आर एच कॉमन, हाँ वन माइनस के स्क्वायर हो जाएगा, प्लस है ना, इक्वल टू के उस साइड जाएगा माइनस, तो एच ही चाहिए ना, तो एच क्या आने वाला है, के square r one minus के स्क्वायर। नेक्स्ट, हाँ तो देखते हैं पहले तो ऑप्शन के आंसर राइट है, तो ये वाला आर के square one minus के स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A satellite is orbiting just above the surface of Earth with period T. If D is the density of Earth, G is the universal constant of gravitation. The quantity 3 pi GD represent. तो 3 pi GD क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? तो क्या करता हूँ पहले तो मैं, मैं जानता हूँ टाइम पीरियड निकालना है ना, तो चार ऑप्शन दे रखा, T, T square, T cube, T root. Line से निकालना चालू करो, तो टी पाई क्या, टी क्या आना, 2 pi under root G M R cube. हाँ तो टी, अब ये एम को बदलना है, हाँ तो रूट में है तो ऐसे ही रूट थ्री आ जाएगा, दिख ही रहा है, तो इसको नहीं करते हैं। मुझे थ्री के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको स्क्वायर कर देता हूँ। देखो तो ये क्या हो जाएगा, जब स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा four pi square G M R cube. M की जगह क्या लिख सकते हो आप, तो एम की जगह लिख सकते हो four pi square G four by three pi R cube R cube, ठीक है, आर क्यूब आर क्यूब गया इंटू डेंसिटी डी। हाँ तो ये क्या हो जाएगा, फोर से फोर गया, पाई से पाई गया, तो थ्री डिवाइड में था ऊपर three pi upon G D. Clear. Next, तो थ्री पाई जी डी कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, टी स्क्वायर, याद रखना। नेक्स्ट क्या है, a satellite is moving in an elliptical orbit around the earth. The mass of the satellite is very small compared to the mass of the earth then. हाँ, ओहो, थियरी है। The linear momentum of S remains constant in magnitude. क्या लीनियर मोमेंटम कांस्टेंट है? नहीं, इलिप्स है तो क्या आने वाला है, हाँ इधर पे एपीहेलियन पेरीहेलियन पे स्पीड चेंज हो जाता है, तो लीनियर मोमेंटम सेम रहेगा नहीं। Acceleration of is S is always directed toward the centre of the earth. हाँ एक्सेलरेशन तो क्या रहना है, हमेशा सेंटर की तरफ होगा डायरेक्टेड, तो बचे हुए दोनों ऑप्शन क्या है, रॉन्ग है। तो नाइनटीन क्वेश्चन क्या है, the mass of a planet is one tenth that of the earth and it is diameter, uh, and its diameter is half that of the earth, the acceleration due to gravity. तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होना है, तो मैं जान रहा हूँ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के लिए फॉर्मूला क्या है, G M by R square. तो भैया मास ऑफ प्लैनेट क्या है, हाँ अर्थ के कंपैरिजन में वन टेंथ है, दिख रहा है, और रेडियस क्या है, हाँ तो रेडियस है हाफ, डायमीटर हाफ है तो रेडियस भी क्या होगा, एक्सेलरेशन, हाँ डायमीटर इज हाफ तो एक्सेल रेडियस भी क्या होगा, हाफ होगा। देखो d इज इक्वल टू क्या है, d बाई टू, तो d अगर टू आर करते हो तो two R E upon two R E, तो सॉरी टू से टू गया तो आर क्या, आर ई अपॉन टू। तो अब ये देखो यहाँ पे क्या होना है, यहाँ पे होगा आपका तो G M E R E square, हाँ टू का स्क्वायर फोर, फोर कहाँ जाएगा ऊपर, डिवाइड बाय टेन, और इसकी वैल्यू क्या है, G M E R E square, G nine point eight into point four. जिसको इसमें दिक्कत हो रही है उसको याद होगा P by Q upon R upon S के लिए एस कहाँ चला जाता है ऊपर, आर कहाँ चला जाता है इधर, बचपन से सीखते आ रहे हो, ठीक है। तो आंसर क्या आने वाला है, मल्टीप्लाई करो थ्री पॉइंट नाइन टू। नेक्स्ट, हाँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the minimum energy required to launch a satellite of mass m from the surface of earth of mass m and radius r in a circular orbit altitude 2r from the surface of earth, ठीक है, इज। तो इसका मतलब क्या है, तो देखो 2024 का क्वेश्चन है, लास्ट वाला भी 2024 का क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन आ चुके हैं पिछले साल, तो इस साल भी इस टाइप के क्वेश्चन आने के चांस बहुत हाई है, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन है इन सब में से कुछ ना कुछ देखोगे तुमको आएगा ही। तो अब क्या है, ये है अर्थ है, अब यहां से क्या बोल रहा हूं मैं, ये इसका रेडियस आर है, इसका रेडियस आर है, और ये क्या है टू आर एल्टीट्यूड पे। अब ये ऊपर जगह नहीं था इसके लिए, बाकी तो चलेगा। तो अब देखो है ना टू आर एल्टीट्यूड पे, तो अब जो है हाँ यहां तक पहुंचाने के लिए तुम्हें कितना एनर्जी देना पड़ेगा, हाँ आ, क्या है द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड, तो एनर्जी देना कितना पड़ेगा, तो मैं जानता हूं K I plus U I is equal to K F plus V F. ध्यान दो, के आई क्या है, हाँ के आई ही इनिशियल एनर्जी है, यू आई क्या रहने वाला है, G M upon R, surface पे है ना भाई, तो आर रहेगा। के एफ क्या रहना है, हाफ एम वी एफ का स्क्वायर, वी एफ क्या है, स्पीड ऑफ प्लेनेट, हाँ ओके इसको यू एफ बोलो, U F, V F speed से शो कर रहे हैं, तो वी एफ क्या रहने वाला, minus G M M. Earth के सेंटर से प्लेनेट किस हाइट पे है, three R. किस हाइट पे भाई? थ्री आर। क्लियर है? तो अब ये देखो के आई इक्वल टू इस साइड गया तो G M M upon R. V F क्या रहने वाला है? तो हाफ एम, वी एफ मतलब स्पीड ऑफ प्लेनेट, तो स्पीड ऑफ प्लेनेट क्या रहने वाला है? G M upon three R, G M upon three R. Height three R पे है ना, तो स्पीड भी क्या रहनी है, वहां पे रहनी है, तो minus G M upon three R. तो अब क्या करते हैं हम लोग, ओहो ये माइनस है, इक्वल टू को सेट भेजा था पर गया नहीं। हाँ चलो कोई नहीं, जिद कर रहा है तो इधर ही रख लेते हैं। तो ये K I minus G M M upon R, common क्या है? G M M upon R common है, one upon six minus one upon three. आना क्या है, दिख रहा है। हाँ अगर मैं थ्री कॉमन ले लेता तो और क्लियर हो जाता तुम लोगों के लिए। तो देखो अगर तुम थ्री कॉमन ले लोगे तो ये क्या हो जाएगा, one upon two minus one, तो माइनस हाफ बचेगा। तो के आई क्या रहने वाला है, G M M upon R, G M M upon minus six R. ठीक है, ओहो अब की बार तो इसको भेजूंगा ही, कब से जिद कर रहा है कि नहीं जाएगा। तो अब क्या करते हैं, G M M upon R बाहर, बचा क्या, one minus one upon six, one minus one upon six क्या होगा, सिक्स माइनस वन तो five upon six G M M upon R. तो ये है आपका इनिशियल एनर्जी जो मुझे देनी पड़ेगी। तो ऑप्शन कौन सा राइट है, ए वाला। ठीक है, अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the escape velocity of a body on the earth surface is 11.2 kilometre per second. If the same body is projected upward with velocity 22.4 kilometre per second, the velocity at the body at infinite distance from the center of the earth will be. तो देखो इसके लिए अभी हम लोगों ने जब फॉर्मूला बताया था तब मैंने क्या बताया था, फॉर्मूला बताया था तुम लोगों को एक कि v at infinity क्या था, तो v at infinity था आपका हम्म, या फिर फाइनल वेलोसिटी बोल सकते हो। ये क्या रहने वाला है, इनिशियल वेलोसिटी जो अप्लाई किया है इसका स्क्वायर माइनस एस्केप स्पीड का स्क्वायर, ठीक है। तो इनिशियल स्पीड क्या है भाई, 22.4 माइनस 11.2, और दोनों का क्या है भाई, स्क्वायर है, दोनों ही किसमें, किलोमीटर पर सेकंड में। तो क्या करता हूं मैं, और देखो ये क्या है, हाँ 11.2, तो अब देखो इस 22.4 को मैं क्या लिख सकता हूं, 22.4 को मैं लिख सकता हूं ऐसे 2 इंटू इलेवन पॉइंट टू का होल स्क्वायर माइनस 11.2 का स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 11.2 का स्क्वायर कॉमन है, यहाँ क्या बचा 4 माइनस 1, और ये भी क्या है रूट में, कॉमन था बाहर निकल लिया, तो बचा क्या इधर पे 11.2 का स्क्वायर रूट से बाहर निकला 11.2, 4 माइनस 1 रूट थ्री, ठीक है। तो कौन सा आंसर है, ऑप्शन डी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if r is the radius, r is the radius, 22nd question है, of the earth and g is the acceleration due to gravity on the earth surface, then the mean density of earth will be. देख रहे हो, मैं चाहता तो इन सबको एक साथ अरेंज कर सकता था, पर मैं क्या चाह रहा हूं कि तुम लोग है ना फॉर्मूला अप्लाई करते सीखो। हाँ, जो जंबल क्वेश्चन है तो ऐसे में फॉर्मूला अप्लाई करते सीखो, नहीं तो एक लाइन से तुमको तो क्या रहेगा, हाँ बस यही फॉर्मूले तो लग रहे हैं। पर अब ऐसे क्वेश्चन में तुम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। सोचो अब फटाफट मेरे साथ आंसर निकालो, वीडियो पॉज करो, आंसर निकालो और कमेंट करो कौन सा आंसर राइट है। हाँ, जैसे 22 का ऑप्शन डी राइट है, सी राइट है, बी राइट है, लिखो, पर करो, प्रैक्टिस करो, वरना फंस जाओगे। हाँ, तो अब क्या है, मुझे क्या दे रखा है, radius of earth and g of acceleration due to gravity on the earth surface, then mean density of earth will be. हाँ, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जी और डेंसिटी के बीच रिलेशन खोजना पड़ेगा। तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है, G M E R E square. M E क्या रहना है, तो एम ई होगा G density four by three pi R E cube upon R E square. Square से क्यूब गया, तो बचा क्या है, मुझे डेंसिटी के लिए चाहिए था रिलेशन, तो इधर पे क्या आ जाना है, 3 डिवाइड में इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो थ्री जी। हाँ, और कुछ बचा है नहीं। अब रो को छोड़ के बाकी सबको भेज दो, फोर जी पाई R E. हाँ, तो ये कौन है आपका डेंसिटी। तो खोजो कहाँ पे है ये answer, three G four pi R G, option C. Next, next क्या है? A gravitational field is present in a region and a mass is shifted from A to B through different paths as shown. If W1, W2, W3 represent the work done by the gravitational force along the represent along the respective path, then हाँ यहाँ पे दिख रहा है आपको, हाँ तीन रास्ते हैं, हाँ ए से बी ले जाना है, हाँ एक बार ऐसे ले जा रहा है, एक बार ऐसे ले जा रहा है, एक बार इस तरीके से ले जा रहा है। तो कौन सा वर्क करना, तो वर्क क्या होगा तीनों ही केस में? तो मैं क्या जानता हूँ ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स है। कंजर्वेटिव फोर्स है मतलब वो सिर्फ इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, पाथ से उसको लेना देना होता है क्या? नहीं। तुम ऐसे ले जाओ, ऐसे ले जाओ, या फिर ऐसे ऐसे करे कैसे भी ले जाओ, क्या होने वाला, वर्क क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो ऑप्शन बी राइट है, W one equal to W two equal to W three. Next, next question क्या है? In a gravitational field the gravitational potential given by V is equal to minus K upon X joule per kg. The gravitational field intensity at 0.203 meter is. हाँ तो क्या करने वाला हूँ, हाँ हमने एक फॉर्मूला देखा था, पोटेंशियल और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के बीच रिलेशन चाहिए, तो G क्या था याद है, minus D V upon D X I cap plus D V, ओहो ये डी, डी नहीं सॉरी, ये पार्शियल डिफ्रैक्शन है, अब सॉरी पार्शियल डिफरेंशिएशन है, del V upon del X I cap plus del V upon del Y J cap del V upon del Z K cap. Clear है? तो यहाँ पे क्या दे रखा है, आ, तो बस देखो यहाँ पे जो पोटेंशियल हो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, सिर्फ x के ऊपर। तो क्या करूंगा मैं, x के ऊपर डिपेंड कर रहा है तो माइनस y और z वाले को काउंट करेंगे नहीं, सिर्फ इस बार x वाले के लिए, तो del upon del x, v की जगह minus k upon x, minus minus plus del upon del x, k upon x, k बाहर, हाँ k कांस्टेंट है तो बाहर, Del upon del x one upon x. तो ये दिख रहा है k del upon del x one upon x. तो क्या होगा, डिफ्रेंशिएशन करना है। डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या होगा, k वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, x की पावर माइनस वन, हाँ, डेल अपॉन डेल एक्स करो। डिफ्रेंशिएशन का फॉर्मूला क्या है, पावर आगे पावर माइनस वन। तो ये क्या हो गया, माइनस के अपॉन एक्स स्क्वायर, और x की वैल्यू क्या है, टू जीरो थ्री, याद है, टू कॉमा जीरो कॉमा थ्री। तो मैं क्या आंसर लूंगा, सिर्फ x वाला। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस के अपॉन टू का square means minus k upon four. कौन सा ऑप्शन राइट है भाई, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, तो the ratio of the escape velocity at the earth v to the escape velocity at a planet VP whose radius and mean density are twice as that of the earth is. तो अब क्या करना पड़ेगा भाई, हाँ, एस्केप वेलोसिटी का डेंसिटी के साथ रिलेशन खोजना पड़ेगा। तो अभी तुम लोगों ने डेंसिटी और एस्केप वेलोसिटी का रिलेशन देखा, क्या था, R E under root eight by three pi G rho, ठीक है, R E eight by three pi G rho. तो अब क्या क्या गिवन है देखो, तो गिवन क्या क्या है, the whose radius and mean density are twice as that of earth. Radius और मीन डेंसिटी क्या है, ट्वाइस है। तो स्पीड ऑफ प्लैनेट के लिए, हाँ, तो ये क्या होने वाला है, ये है twice two R E, density भी क्या है ट्वाइस, हाँ, तो eight by three pi G two rho. तो अब ये टू बाहर, तो ये क्या होने वाला है, two root two R E eight by three pi G rho. तो अब ये क्या है, ये क्वांटिटी क्या है अपना, कहाँ, two root two escape speed for earth, escape speed for planet. तो कौन सा ऑप्शन राइट है, हाँ रेशो चाहिए अपने को, तो रेशो क्या हो जाएगा, v अपॉन वीपी। हाँ तो देखो v क्या है, दिख रहा है, v क्या है, R E eight by three pi G rho, यहाँ पे टू रूट टू R E eight by three pi g rho cut करो, आर ई आर ई भी कट, तो आया क्या? हाँ कौन सा option? One upon two root two. Next, next क्या है? The acceleration due to gravity at a height of 1 kilometre, हाँ above the surface of, uh, above the earth is the same as at, at a depth और below the surface of earth. मतलब क्या है कि अबव और बिलो, हाँ कहाँ पे? 1 किलोमीटर अर्थ से 1 किलोमीटर अबव या अर्थ से 1 किलोमीटर बिलो, क्या है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है? सेम है। देखो the acceleration due to gravity at a height 1 kilometre above the earth is the same as at a depth d below, oh sorry, हाँ डी खोजना है अपने को, हाँ d below the surface of earth, तो डी की वैल्यू खोजना है, तो मैं क्या करूंगा, ये जी एट हाइट एच किसके इक्वल है, जी एट डेप्थ डी के, तो ये क्या रहने वाला है, g one minus d upon R E is equal to g one minus two H upon R E, ठीक है, जी से जी कैंसिल, हाँ one minus d upon R E, one minus two H upon R E, one से वन भी गया, हाँ तो अब minus d upon R E minus two, H की वैल्यू क्या है 1 किलोमीटर, हाँ upon R E, R E R E गया, माइनस माइनस गया, तो डी क्या आ रहा है भाई 2 किलोमीटर, 2 किलोमीटर डेप्थ पे क्या होने वाला है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या होगा भाई, 1 किलोमीटर हाइट पे जो है उसके बराबर। तो अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्या है, two astronauts are floating in gravitational free space, हाँ after having lost contact with their spaceship, the two will, हाँ टू विल क्या होने वाला है, move towards each other, move away from each other, will become stationary, keep floating at the same distance between them. तो क्या होने वाला है भाई, अगर कोई और ऑब्जेक्ट नहीं है, सिर्फ वही दोनों है, तो इन दोनों के ऊपर क्या होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, और gravitational force is always attractive in nature, तो ये दोनों एक दूसरे की तरफ मूव करेंगे, तो मूव टुवर्ड्स ईच अदर, तो ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है। तो अब जाके यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको कंक्लूड करता हूँ। मेरे हिसाब से अगर तुम लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखोगे, हाँ, तो कुछ भी बाकी नहीं है, सारी चीजें यहाँ पे कवर हो चुकी है, सब कुछ तुमको आ जाएगा, ठीक है। तो देखोगे तुम लोग को अराउंड 90-80 से क्वेश्चन लिए और 2024 तक के क्वेश्चन यहाँ पे करवाया हूँ।
तो अच्छे से प्रिपेयर करो, हाँ सारे क्वेश्चन देखो। और अगर तुमको ऐसा लगता है कि यार किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे लॉन्ग वीडियो बना के दो, तो उसके लिए मैं रेडी हूँ, तुम कमेंट करो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रिवाइज करते रहो।